जनजन की आवाज जियन भरत में आपका बहुती स्वागत है और हम सिटी एस्पी के कारयाले में मौझूद है जहां पर सिटी एस्पी अंशुमन कुमार ने ये कहा है कि हमने डोरंडा इलाके से कुफ्यात बदमाश को पकड़ा है जिस पे 14 केसे लंबित है उसे 2 पिस्टल औ को एक सूचना दी गई थी जिसमें ये बताया गया कि वसीम फुर्फ गोजा इस नाम का एक तुराना अपराद करमी जो कि अनिकाने कांडो में वांचित है और इसके लालवारंट भी है इसको दुरंडा में मैं देखा गया है लग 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 जो जगह है वो भोगता में आय में दो आम्स मिले हैं जो कि देशी पिस्टल में मैगीन भी लगी हुई थी जो कि आप देख पाएंगे साथ में इसके पास आठ कार्फूस भी मिले हैं और जनरली ये लोग जो अपने साथ कून रचते हैं वो भी मिला है यह वैक्ती लग वग 14 कांडो में वांचित है लग चीज के चांसेस की आगे में हत्या इत्यादी सब्सक्राइब होने के अमकाम देशा रहता है उस पे हम लोग रोल लगाने में सपल जोंगे हैं ये मनीडोला का रहने वाला है दुरंडा को इस इंपॉर्टर्ट के इंवल्मेंट है जयता मैंने आपको बताया कि लगवत 14 के परहसेस में वानशित है कि मुख्य रूप के रूड़नडा के ठाना इंतर गथी इसके गुरूत के सथ दर्ध है इसके अलावा बर्यातु लोवर बजार और सदर ठाना के खेत्र में भी इसने कांट किये है मुख्य काम जो है रंगदारी ही इसका मुख्य पेशाई प्रकास इसमें बनाके रखता था और भी अगराद में शामिल रहता था इस चोगार केसे बदायात में कितने जगे हैं एक अरिश्टाशन हो गया बाकी हत्या का प्रियास है सत्र का इसके नाम आए हैं जिसको हम लोग बाद मेरिफाए करा थे इसमें एड़ करेंगे अब वो अभी पता पाना ठीक नहीं होगा इसका ये लाख दोजार एककिस में इसने घटना की थी जिसके बाद वो भाग दया था और इसका हाल फिलाल में इसका जो मुमेंट चक्रा की तरफी ज़्यादा था हाल में रांची आया तो इसको पकड़ा लिए तो आपने साफ तार पर अंश्रुमन कमार्ण को कहते हुए सुन सकते है कि आगे के लिए अच्छा है क्योंकि 14 केसे इस पर पेंडिंग है तो आगे के लिए आगे कोई बड़ी घटना न हो जाए इसके लिए इससे पकड़ना हमें बहत महत्तपून था एक टीम का गठन किया किया जैसा आपने सुना तो ऐसे ही तमाम खबरों के लिए अपने राजिस जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें साथी वेल आइकन बटन दबाना ना भूले